आज हम बनाएंगे शाली माव स्टाइल फालूदा, फालूदा बनाने के लिए मैंने डेर लिटर दूद लिया, दूद को बॉइल आने के बाद 15-20 मिनिट के लिए स्लो गैस पे पकने दिया, दूद में हम आड करेंगे, एक टिन एवापुरेटर मिल्क का, बॉइल आने देंगे और फिर 15-20 मिनिट के लिए स्लो गैस पे पकने देंगे, दूद का कलर चेंज होने तक मैंने दूद को पकाया है, रूम टेंपरेचर पे आने देंगे और फ्रिज में रख देंगे थंदा होने के लिए, शुगर सेरब बनाने के लिए एक कप पानी और एक कप शुगर लेंगे, शुगर डिजॉल्फ होने तक हम पकाएंगे, मलाई कुल्फी बनानी के लिए मैंने 10 लिटर दूद लिया, दूद को बॉइल आने दिया और 15-20 मिनिट के लिए दूद को पकने दिया, दूद में हम आड़ करेंगे, तक हाफ टेंट अफ कंडेंस मिल्क का और हाफ कप अफ शुगर, शुगर आप आपके हिसाब से कम्या जादा कर सकते हैं, दूद को फिर से बॉइल आने देंगे और दूद का कलर चेंज होने तक पकाएंगे, मलाई कुल्फी के दूद का कलर चेंज हो चुका है और दूद थोड़ा गाड़ा भी हो गया है, इसमें हम आड़ करेंगे, वन टी स्पून ओफ कॉन फ्ला मिक्स विथ 2 टेबल स्पून ओफ वाटर, दो मिनिट और पकाएंगे, गैस बन कर देंगे, रूम टेंपरेचर पे आने के बाद फ्रिज में थंडा होने के लिए रख देंगे, ट्रॉपोलाइट की विप क्रीम लिया है मैंने एक कप, क्रीम को भीट करेंगे, सॉफ्ट पीक्स आने तक, क्रीम में थंडा किया हुआ कुलफी का मिक्षर आड़ करेंगे, और बीट करेंगे, कुलफी के इस मिक्षर को एक कंटेनर में ट्रांसफर करेंगे, और सेट होने के लिए फ्रीजर में रख देंगे ओवरनाइट, फालुदे की सेव या होला बनाने के लिए हम लेंगे तेड़ कप पानी, वान टेबर स्पून अफ शुगर, आदा कप कॉन्फला, अच्छे से मिक्स करेंगे, मिक्स करने के बाद ग्यास अउन करेंगे, और चम्मच हिलाते रहेंगे कांटिनियूसली, जब तक के पूरा मिक्षर ट्रांसपैरेंट नहीं हो जाता, हलका हलका गाडा होने लगा है हमारा मिक्षर, काफी ठीक हो गया है अभी अभी हम ग्यास बंद कर देंगे, गर्ण मिक्षर को मैंने इसमें डाल दिया है, अब हम पाइप आउट करेंगे, थंडा चिल पानी रेडी रखना है आपको, तयार है हमारे फालूदे, थोड़े मोटे बने हैं, क्योंकि मेरे साचे का जो भोल था थोड़ा मोटा था, फ्रीजर में रखेंगे 30 मिनिट्स के लिए, चलिए फालूदे की लेयरिंग करते हैं अभी हम, सबसे पहरे हम शुगर सिरफ दालेंगे, फालूदा होला दालेंगे, सबजे की सीर्च को मैंने पानी में बिगाया था, सबजा दालेंगे, दूद दालेंगे उपर से, पूल्फिर आलेंगे उपर से, पूलस अप्जा आलेंगे उपर से, और काजू